आप सुन रहे हैं भगवानदास मोरवाल जी का लिखा हुआ उपन्यास हलाला, धारावाहिक रूप से। आज सुनिए अंतिम भाग-12। तय वक्त पर सब पंच यानी जिन्हें बुलाया गया था सब आ गए। हाजी खुदा बख्श के घर से खुद खुदा बख्श, कल्लो और नियाज ही आए। हाँ, इस बार नजराना के पीहर से किसी को नहीं बुलाया गया। बुलाने की कोई ज़रूरत भी नहीं थी। जब सब कुछ कुरान पाक और शरीयत व हदीस के मुताबिक होने जा रहा है, ऐसे में पीहर से बुलवाने का कोई मतलब नहीं है। वैसे भी तलाक के बाद कौन सा नजराना को अपने पीहर जाना है, यहाँ से सीधे नियाज के संग अपने घर चली जाएगी। हजरात, अभी किसी और का इंतज़ार है क्या? इमाम याहिया खुर्रम ने दालान में बैठे पंचों की ओर देखते हुए पूछा। दादा टुंडल और बचरो है, बस आतो ही होएगो। ले, कितनी उम्र है, नाम लेते ही आगो। जमाल खान ने सामने दरवाजे से एक बुज़ुर्ग को आता देख सूचना दी। बुज़ुर्ग यानी दादा टुंडल को आया देख इमाम ने उसे तुरंत पहचान लिया कि ये वही बुज़ुर्ग है जो पिछली बार उसकी बगल में बैठा था। दादा टुंडल एक खाली पड़े मोड़े पर बैठ गया। उसके बैठते ही इमाम ने एक बार जमाल खां की ओर देखा तो जमाल खां उसके इस तरह देखने का मतलब समझ गया। दादा शुरू करें? जमाल खां ने सबसे बुज़ुर्ग होने के नाते दादा टुंडल से इजाज़त लेते हुए पूछा। भाई लाला, या की इजाज़त तो उनसू ले जिनने हमसू ज़्यादा हदीस और शरीयत की चिंता है, या फिर जिनने हमसू ज़्यादा कुरान पढ़ रखी है। दादा टुंडल का सीधा सीधा इशारा और व्यंग इमाम पर था। दादा टुंडल का इशारा जमाल खां समझ गया। इससे पहले कि दादा टुंडल इमाम पर और ज़्यादा रंदा चलाता, इमाम से इजाज़त लेते हुए पूछा, हाँ जी मौलवी साहब, शुरू करें? हाँ हाँ, क्यों नहीं, जब सब कुछ तरीके से हो गया है तो शुरू करो। वैसे भी मुझे एक तकरीर करने जाना है, चलिए शुरू करिए। इमाम ने आगे की कार्यवाही शुरू करने की इजाज़त देते हुए कहा। डमरू आगे आ जा, जमाल खान ने अपने भाई को आगे आने का आदेश देते हुए कहा। डमरू चुपचाप आगे आ गया। जमाल खान ने एक बार फिर इमाम की तरफ देखा। इमाम समझ गया कि डमरू से उसे ही पूछना है। तो आप अपनी बीवी को तलाक देना चाहते हैं? इमाम ने डमरू से पूछा। डमरू ने हाँ में सिर हिला दिया। यानी पिछली दफ़े मैंने जैसी हिदायत दी थी उसी के मुताबिक हलाला हुआ है ना? अपनी जगह पर कसमसाते हुए पूछा इमाम ने। इस बार भी डमरू ने सिर हिला दिया। मेरे यार, या फूटा मूसू कुछ कहेगो भी या घंटोला सा यूं या मूड़े हिलाता रहेगो? दादा टुंडल डमरू के सिर हिलाने से आजिज आ झल्लाते हुए बोला। आपने सही फरमाया, मुंह से बोलना ज़रूरी है, इमाम ने दादा टुंडल से सहमति जताते हुए कहा। डमरू ने पहले पूरे दालान पर नज़र मारी और फिर हिम्मत जुटाते हुए बोला, जी मौलवी साहब, तो आप अपने ईमान पर कायम रहकर तलाक दे रहे हैं?
मौलवी साहब, भाई ईमान पे कायम रह के कैसो तलाक होवे है? इससे पहले कि डमरू कोई जवाब देता, दादा टुंडल ने पूछा। ईमान का मतलब है कि कुरान पाक और हदीस की जिन हदों का हवाला दिया गया है उनको अमल में लाना, वरना लोग यूं ही झूठ बोलकर तलाक दे देते हैं। यानी ई डमरू झूठ बोल रो है? हो सकता है, पर जिनने नजराना नोहरा में डमरू के पै भेजी और एक आध ने ई नोहरा में जाती देखी, वे भी झूठ बोल रहा हैं। मैं मानता हूँ कि ऐसा हुआ होगा, मगर फिर भी कुछ लोग नाफरमानी कर बैठते हैं। चलो मान ली या डमरू ने नाफरमानी करी होएगी, तो फिर या को सबूत कौन लाए? बुज़ुर्ग यानी दादा टुंडल की धवल भौहें कांप कर रह गई। और कौन लाएगा? इसका सबूत तो डमरू ही दे सकता है कि उसने। इमाम कितना कहते ही दादा टुंडल हत्ते से उखड़ गया। मेरे यार मौलवी, तो और कैसो सबूत चाहिए? मैं मेरा कहने का मतलब ये नहीं है, मेरा तो। इमाम को अकबकाता देख दादा टुंडल को जैसे मौका मिल गया। और कहा मतलब है तेरो? तोकू व हलाला की ई फिल्म दिखाए? इतनी देर सु तू या छोरा सु खोद खोद के कदी तो ई पूछ रो है कि जैसे मैंने हिदायत दी ही वैसो हलाला हुओ है, कदी ई कह रो है कि मुँह बोलना ज़रूरी है, कदी ई पूछ रो है कि तू अपना ईमान पे कायम रह के तलाक दे रो है कि ना। और जब तेरो इन पे भी बस ना चलो तो अब तू या झूठो बता रो है। और तो और अब तो ये सबूत भी चाहिए। मेरे यार ऐसे कर, आज रात तू रुक जा इनके पे और इनकी लिपटम लिपटाई की फिल्म बना ले। आप तो बेवजह नाराज़ हो रहे हैं। ये सब मैं कोई अपनी मर्ज़ी से करने के लिए थोड़े ही कह रहा हूँ। मैं तो वही कह रहा हूँ जो हमारे हदीस और शरीयत में बयान किया गया है। अगर आपको नहीं पता है तो क्यों बुलाते हो किसी काजी या मौलवी को? पढ़ा लिया करो अपने आप निकाह और दिला दिया करो अपने आप तलाक। मुसलमान हो तो मुसलमानों की तरह रहना सीखो। इतना कहकर इमाम तमतमा कर जाने के लिए खड़ा हो गया। सुन लो, अब या मौलवी की नज़र में हम मुसलमान भी ना रहे। अगर या का कहा सू हम या जिन्हाए करवा दें तो हम मुसलमान होगा। और सुन, जा कहाँ रो है, चुपचाप बैठ जाओ, तलाक नामा पे दस्तखत करके जा, तेरे कोई भरोसा ना है या गांव में कहीं फसाद ना करवा दे। मौलवी के बाद दादा टुंडल डमरू की ओर पलटा। चल रे डमरू, तू दे तलाक, अब मैं देखूंगो या और या की शरीयत है। जमाल खां के दालान में खलबली सी मच गई। दादा टुंडल की इस हिमाकत पर एक अजीब सा तनाव पैदा हो गया। पता नहीं आज भी ये तलाक होगा या नहीं। मौलवी साहब बड़ो बूढ़ो है, या की बात को बुरो मत मानो, जमाल खान ने तुरंत हालात को संभालते हुए कहा। मियाँ, बात बुरा मानने की नहीं है, मैं तो अहले हदीस और शरीयत को मानने की बात कर रहा हूँ। अगर डमरू ने इनके मुताबिक हलाला कर दिया है तो मुझे कोई उज़्र नहीं है। इमाम सफाई देने लगा।
उजर कहा, तू के तलाक थोड़े दीवारो है मेरे यार, तू तो मज़ा ले रो है। दादा टुंडल ने सीधा सीधा इमाम पर एक तरह से इल्ज़ाम जड़ दिया। चलिए ठीक है, दिलाइए तलाक। इमाम ने विवाद खत्म करते हुए कहा, यार डमरू, तैने भी मुंह पे ताला लगा रखो है। अनुयायी तीन बार तलाक कह के अलग तो हटे ना। कमाल खां डमरू को डांटने लगा। अपने बड़े भाई की इस डांट से डमरू का साहस जाग उठा। वो झटके से अपनी जगह से खड़ा हुआ और कमाल खां के लगभग आदेश का पालन करते हुए बोला, मैं आप सब पंचन्ने हाजिर नाजिर मान के नजराना तलाक दे रहा हूँ। तलाक तलाक त। पंचों एक मिनट रुको, अगर इजाज़त होए तो मैं भी कुछ कहूँ। तीसरी तलाक से पहले दालान में एक तरफ बैठी औरतों के छोटे से झुंड से सन्नाटे के बीहड़ को चीरती हुई आवाज़ आई, ये डेढ़ तलाक आज भी ना हो तो लगे है। अपने बगल में बैठी अपनी दौरानी फातिमा को सुनाते हुए नसीबन ने कहा। नसीबन की देह धीरे धीरे ठंडी पड़ने लगी। नजराना रंडी, अब तू का कहे है? फातिमा ने नजराना को टोकते हुए कहा। जल्दी कह जो कुछ कहना है, या मौलवी साहब भी काई तकरीर में जानो है। दादा टुंडल भी जितनी जल्दी हो इस मामले को निपटाना चाह रहा है। दादा तुमने तो अपनी अपनी कह ली, पर मेरी भी तो एक बात सुन लियो कि डमरू ने जो ई बात कही है कि वो अपना ईमान पे कायम रह के मोहे तलाक दे रो है, वह में कितनी सच्चाई है। नजराना के इतना कहते ही दालान की मेहराबों में धीरे धीरे कंपन होने लगी। आपस में सरगोशियाँ तेज हो गईं। नसीबन का तो माथा ही पसीने से चू गया। नजराना, बहन अब तू ये नया क्या ढिठपंग ले बैठी, चुपचाप तलाक लेके अपने घर काई नू ना जाए। फातिमा गुस्से से नजराना को डांटने लगी। अरे थोड़ी देर तू चुप भी रहेगी कैसे? या की बात तो सुन लियो पहले कि आखिरी कहड़ों का चारी है। हारी नजराना, बोल कहा कह रही है तू? दादा टुंडल ने दालान को शांत करते हुए नजराना को अपनी बात कहने की इजाज़त दे दी, मगर नजराना की ओर से देर तलक कोई जवाब नहीं आया। उसके इस तरह खामोश रहने पर दादा टुंडल झल्ला गया। तेरी माँ का मूड में कुछ बोलेगी या नहीं? दादा बात ई है कि नजराना अचकचा गई। हाँ हाँ बोल बेटी, घबराए मत। दादा टुंडल नजराना की हिम्मत बंधाते हुए बोला। नजराना ने पहले पूरे दालान पर निगाह मारी और फिर घूंघट में से बोली, दादा जैसे या मौलवी साहब ने हलाला करना की बात कही है, वैसे तो कुछ हुआ ही ना है। ये डमरू तो झूठ बोल रहा है। नजराना के इस रात से पर्दा हटते ही दालान में जैसे जलजला आ गया। नसीबन ने यह कहते हुए माथा पीट लिया, या रंडी ने हम कहीं का ना छोड़ा। इधर कल्लो का बुझा चेहरा एकाएक फिर से खिल उठा। थोड़ी देर पहले तक कल्लो का जो शरीर एक अश्लील कल्पना के चलते दोहरा हुआ जा रहा था, वो तनता चला आया। पर मैंने तो सुनी है कि तू रात को डमरू के पै गई ही। हाँ दादा, ज़रूर गई ही और सहरी के बखत आई भी ही, पर वैसो कुछ ना हुआ जैसे पूरा गांव में अफवाह उड़ी पड़ी है। नजराना ने कबूलते हुए एकदम साफ कह दिया।
यानी ये हलाला जैसी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हलाला के लिए सिर्फ दूसरा निकाह ही काफ़ी नहीं है, बल्कि औरत उस वक्त तक पहले शौहर के लिए हलाल नहीं हो सकती जब तक कि दूसरा शौहर उसका स्वाद। मौलवी साहब, सुन ली तेरी बात, एक ही बात है, तू कितनी बार कहेगो? दादा टुंडल ने इमाम को बीच में टोकते हुए डांटा। ना ऐसो कुछ भी ना हुओ, नजराना अपने कहे पर कायम रहते हुए बोली। नजराना के इतना कहते ही जमाल खां की निगाहें झुकती चली गईं। दादा टुंडल की तो मानो बोलती ही बंद हो गई। जिस इमाम को तकरीर के लिए जाने की जल्दी थी वो भी मंद मंद मुस्कुराने लगा। कल्लो की तो पूरी देह देवदार सी सीधी होती चली गई। उसका तो बस नहीं चला, वरना लपक कर नजराना को सीने से लगा लेती। नहीं रहा गया कल्लो से। नसीबन मोए अपनी या खानदानी बहू पे पहले सू ही पूरा भरोसा हो कि पराया मर्द हाथ भी ना लगान देगी। अपनी या सतवंती बहू है, मैं अच्छी तरह जानू हूँ। देख ले, ई पिछाण होवे है भले खानदान की बहू बेटीन की। पर काकी अपनी या सतवंती बहू सू ई तो पूछ कि नोहरा में इतर फुरेल लपेट के काई लू गई ही, ऐसा दगाकू याए हमारो डमरू ही मिलो हो। नसीबन के बजाय मोर्चा संभालते हुए फातिमा ने कल्लो को जवाब दिया, यह बातें मैं तो अब भी कबूल करनी हूँ कि मैं नोहरा में गई ही, पर ऐसो कुछ ना हुआ। और रही बात या डमरू के संग दगा करना की, तो मेरी बहन मेरो खुदा गवाह है, मैंने तेरा देवर के संग कोई दगा ना करो है, बल्कि असली दगा तो मेरे संग हुओ है। तेरा देवर ने मैं कहीं के ना छोड़ी। नजराना का एक एक शब्द मानो खून से लिथड़ा हुआ है। कहीं की कैसे ना छोड़ी, ये तो कह रो है कि कह रो है पर झूठ कह रो है। ये भले अपना ईमान पे कायम ना रहे, पर मैं अपना ईमान के संग दगा ना करूँगी। फातिमा की बात पूरी होने से पहले नजराना सख्त चट्टान सी बोली। फातिमा अब क्या कहे? जमाल खां का पूरा परिवार जैसे किसी गहरे सदमे में घिरता चला गया। नसीबन उसके तो हाथ पांव ही ठंडे पड़ गए और दादा टुंडल उसकी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इधर डमरू किसी अपराध बोध के चलते मानो धरती में समाने को हो रहा है। मौलवी साहब, अब आप ही कोई रास्ता बताओ कि हमारी बहू कैसे अपने घर लौट सके है। पहली बार हाजी खुदा बख्श यानी टटलू सेठ ने इमाम से गुहार की। इन हालातों में तो इसका लौटना नामुमकिन है। एक पल चुप रहकर इमाम फिर बोला, अब सिवाय डमरू की बीवी बने रहने की और कोई रास्ता नहीं है। ना शरीयत और हदीस के मुताबिक हलाला होगा और ना ये नजराना अपने पहले शौहर के लिए हलाल होगी। वाह भाई हलाला, तैने या डमरू की अच्छी जान फंसाई। दादा टुंडल ने लंबा सांस ले डमरू के प्रति सहानुभूति जताते हुए कहा, अच्छा हजरात, इजाज़त दीजिए, मुझे तकरीर के लिए भी जाना है। इतना कहकर इमाम खड़ा हुआ और अभी वो दालान से बाहर आया ही था कि पीछे से एक बार फिर नजराना बोली, मौलवी साहब, मेरी यह बात को और जवाब दे जाओ कि मैं कहा चाहा हूँ और मेरा मन में कहा है।
मोहतरमा, आपके चाहने या ना चाहने से कुछ नहीं होने वाला। आखिर कुरान पाक, हदीस या शरीयत के फरमान फतवों का भी तो कुछ मतलब है। जाइए डमरू से कहिए कि वो पहले एक शौहर का फ़र्ज़ अदा करे। या को मतलब ई हो कि सारा हक इन मर्दन के ही अख्तियार है, हमारी किस्मत को फ़ैसला भी ये मर्द ही करेंगे। जी हाँ, वैसे भी कुरान में साफ फरमाया है कि मर्दों के लिए औरतों पर एक दर्जा ज़्यादा है, यानी मर्द औरत पर कवाम है। अल्लाह ताला ने शौहर का बड़ा हक बनाया है। शौहर को खुश रखना औरत की सबसे बड़ी इबादत है और उसको नाखुश और नाराज़ करना बहुत बड़ा गुनाह। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो औरत पांचों वक्त की नमाज़ अदा करती रहे, रमज़ान के रोज़े रखे और अपने शौहर की ताबेदारी और फरमाबरदारी करती रहे तो उसको अख्तियार है कि जन्नत के आठों दरवाज़ों में से जिससे उसका जी चाहे बेखटके जन्नत में चली जाए। और हम जो जीते जी या धरती पर नरक भोग रहे हैं, वाको कहा। नजराना के इस मासूम से सवाल पर इमाम मुस्कुरा कर रह गया और जाते जाते नसीहत देते हुए बोला, बेवकूफ़ औरत, ये समझ लो कि मियाँ बीवी का आपस में ऐसा वास्ता है कि उन्हें ताउम्र एक दूसरे के साथ बसर करना है। अगर दोनों का दिल मिला हुआ रहा तो उससे बढ़कर कोई नेमत नहीं, और अगर खुदा ना करे कि दिलों में फ़र्क आ गया तो उससे बढ़कर कोई मुसीबत नहीं। इसलिए जहाँ तक हो सके मियाँ का दिल हाथ में लिए रहो और उसकी आँख के इशारे पर चला करो। अगर ऐसा किया होता तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। इमाम के जाते ही पूरे दालान ने राहत और सुकून की सांस ली। नसीबन समेत फ़ातिमा और आमना की तो मुश्किलों से सांस में सांस आई, ये सोचकर कि पता नहीं ये इमाम इनके चारों हदीस और शरीयत के फरमानों की और न जाने कितनी हदें खींच जाता। ऐसी हदें जिन्हें कम से कम इनके लिए लांघना किसी लक्ष्मण रेखा से कम नहीं कि इधर इसे लांघा और उधर पता नहीं घात लगाए कौन सा रावण बैठा मिल जाए। अच्छा भाई जमालू, हम भी चलें। मेरे यार, तेरा या हलाला ने अच्छो खून पियो। दादा टुंडल भी जाने के लिए खड़ा हो गया। दादा चलो तो जा, पर जाना से पहले या बीमारी को भी तो कुछ इलाज बता के जा। जमाल खान ने दादा टुंडल के बहाने दूसरे पंचों से गुहार लगाई। कुछ समझ में ना आ रही है, दादा टुंडल ने अपनी धवल दाढ़ी को खुजलाते हुए कहा। मेरी मानो तो या कोई इलाज या नजराना सुही पूछो, जाने हम सबको झूठा बना दिया। फातिमा ने असली मुद्दई को घेरते हुए सुझाव दिया। फातिमा का ये सुझाव दादा टुंडल की समझ में आ गया। वैसे कमाल खां की घराली कह तो सही रही है, मेरी भी यही समझ में आ रही है कि क्यों ना एक बार हम या नजराना सुई पूछ के देख लें। दादा टुंडल ने अपने अनुभव के आधार पर छोटी सी संभावना तलाशते हुए फातिमा के सुझाव को अमल में लाते हुए कहा।
या मैं नजराना सू तो जब पूछी जाए जब डमरू तलाक ना दे रहे होए। हाँ, एक काम हो सके है कि अभी तो चुप लगाओ, एक आध महीना पीछे चुपचाप तलाक दिवा देंगे। एक पंच ने नया सुझाव दिया। ई तो मेरे यार पीछे की बात है, असली रोनो तो अभी को है, और फिर ई डमरू भी आखिर कब तलक रुको रहे को। मेरी मानो तो नजराना सुई पूछो कि आखिर ऊ कहा चाहवे है, या के मन में कहा है। चलो या नुस्खाए भी आजमा के देख लें। दादा टुंडल से सहमत होते दूसरे पंच ने भी अपनी सहमति दे दी। हाँ री नजराना बेटी, अब तू ही बता कि तेरे मन में कहा है, कैसे ई बात बने। दादा मैं तो अपना बालकन के पै जाना चाहूँ। नजराना का इतना कहना था कि भरी हुई कल्लो जैसे फट पड़ी। मेरा बाप की लुगाई अपना बालकन की अगर तुम्हें इतनी ही फिक्र होती ना तो तू रोज़ नया नया खसम ना करती डोलती। वैसे एक बात कहूँ नजराना, अगर तेरा मन में अपना बालकन के पै जाना ही होती ना तो तू भी ऐसो ही झूठ बोल देती जैसे डमरू ने बोलो हो। पर बहन पतो ना तेरे मन में कहा है, नसीबन ने बिना उत्तेजित होते हुए कहा। नजराना चुप। चलो छोड़ो, वो बात तो अब ख़त्म होगी। वैसे भी फ़िलहाल ई टटलू के घर जाना सु रही। अगर हमने भेज दी और या मौलवी पता चल गई तो बेमतलब या गांव में दूसरों ही बीज बूझ आएगो। मेरा हिसाब सु अब एक ही इलाज है कि या तो ये डमरू के संग रहे या फिर अपना पीहर चली जाए। अब फैसला करनो या नजराना के हाथ में है। डमरू के संग मोए रहनो मंजूर है, पर दादा अपने पीहर तो मैं कतई ना जाऊँ। अपना बाप पे बोझ बढ़ना सु बढ़िया है कि मैं जहर खा के मर जाऊँ। तो फिर तू डमरू के संग रह लेगी? नजराना द्वारा दिए गए विकल्प के मद्देनज़र दादा टुंडल ने नजराना को टटोलना चाहा। ना भाई दादा, चाहे दुनिया इत्सु उत हो जाए पर मैं ना रखूँगो या अपने संग। मेरी बलासू चाहे जहर खाए या कुआं में गिरे, मोए ना आए ऐसी भलमनसाहत की ज़रूरत। नजराना के जवाब देने से पहले डमरू ने अपना फैसला सुना दिया। अन्यायी, हमारी तो जान अच्छी मुसीबत में आई। दादा टुंडल की हालत पस्त भीष्म पितामह की सी हो गई। फिर भी बूढ़े जिस्म में थोड़ी सी हिम्मत जुटाते हुए जमाल खां से बोला, जमालू मेरे यार, या डमरूए समझा ले। अरे कहीं या नजराना ने कोई उल्टो सूधो काम कर लियो तो हम कहीं मुंह दिखाने लायक भी ना रहेंगे। दादा हम याय राख तो लें पर राखेंगे कहाँ? दादा टुंडल का ही दांव काम कर गया। इससे पहले कि जमाल खां का मन डगमगाए उसने लगे हाथ समस्या का हल सुझा दिया। अरे कहाँ राखोगा, वहीं रहे कि नोहरा में जहाँ ये डमरू रहवे है। मैंने कह दी ना दादा कि मैं याय कतई ना रखूँगा अपने गैल, और अगर मेरे संग जोर ज़बरदस्ती करी तो मैं फांसी खा के मर जाऊँगा। फांसी के नाम सुनते ही कमाल खां ने आओ देखा ना ताओ डमरू की कनपट्टी के नीचे ऐसा तमाचा जड़ा कि डमरू बिलबिला गया। तेरी बहन के बालक में फांसी खा के मरेगो, इतनी देर से चबड़ चबड़ बोलो जा रहो है, चुप कर, अगर अब के कुछ बोलो ना तो देख लीजो।
हारी नजराना, तू रह लेगी डमरू के संग? दादा टुंडल ने डमरू पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। उसे जैसे ही उम्मीद नज़र आई वैसे ही नजराना से तुरंत पूछा। नजराना ने पहले कनपटी सहला रहे डमरू की ओर देखा और फिर इस अंदाज में सिर हिलाया कि कुछ ने इसका मतलब उसकी हाँ में निकाला तो कुछ के पल्ले नहीं पड़ा। ठीक है भाई डमरू, जब तलक या नजराना को तोसू तलाक ना होएगो, ई तेरे ही संग नोहरा में रहेगी। आराम सु महीना बीस दिन आपस में सलाह मशवरा कर लो कि या मसला सु कैसे निपटना है। जैसे ही तिहारी समझ में आ जाए हमने बता दीजो, हम तिहारो तलाक करवा देंगे। कि बेटी नजराना, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? जिन्होंने नजराना के सिर हिलाने का मतलब उसकी रजामंदी के रूप में लिया था, दादा टुंडल भी उनमें से एक हैं। या को मतलब तो ई हो दादा कि महीना बीस दिन पीछे मैं वाई घर में चली जाऊँ जहाँ सु मेरो आसरा छिन गो है। बुरो ना मानो तो एक बात पूछूं दादा, हम कोई लत्ता कपड़ा हैं कि जब जी करे पहर लियो और जब जी करे उन्हें उतार के फेंक दो। पूरा दलान आवाक। दादा टुंडल के चेहरे पर तो जैसे हरहराती गर्म हवा का थपेड़ा पड़ा हो। किसी को यकीन नहीं हुआ कि नजराना जैसी नेक भली और ख़ानदानी इतनी बड़ी बात कह देगी। दादा टुंडल समझ गया उसके कहे का मर्म, इसीलिए नजराना के मन की था लेते हुए बोला, बेटी तो फिर तू ही बता कि हम कहा करें। अगर बीच में यह हदीस और शरीयत ना आता तो हम पतो ना तो ये कब का तेरे घर भेज देते। मैं भी तो यही बात कह रही हूँ। नजराना की इस उलट मासी का मतलब किसी की समझ में नहीं आया। इससे पहले कि कोई समझने की कोशिश करता, नजराना ही बोली, अगर जैसे मौलवी ने कही है वैसो हलाला कदी हुओ ही ना तो कहा मैं ज़िंदगी भर या डमरू के ही संग रहूँगी और कहाँ रहेगी? नजराना को जवाब देने के बजाय उल्टा दादा टुंडल ने पूछा, चाहे जिंदगानी बीत जाए, तेरे व मौलवी की बात अभी तक समझ में ना आई है? दादा टुंडल की जगह दूसरे पंच ने झुंझलाते हुए कहा, वैसे तिहारी या शरीयत और हदीस में कहीं ई भी लिखी पड़ी है कि अगर कोई मर्द तलाक देनो ही ना चाहे तो वासु ज़बरदस्ती करके तलाक दिवा दो। आखिर तू कहनो कहा चाहवे है? अपनी जगह पर दादा टुंडल वापस बैठ गया और एक एक शब्द पर जोर देते हुए बोला, कहीं तेरा कहना को ई मतलब तो ना है कि या डमरू ने जानबूझ के वैसो हलाला ना करो जैसो वह मौलवी ने बतायो? मैं कहा जानूँ काई के दिल की बात, नजराना धीरे से बोली। नजराना ने जिस तरह कहा उसे पूरे दलान को यकीन हो गया कि डमरू ने ज़रूर जानबूझकर इमाम के निर्देशों का पालन नहीं किया। लगता है इसी की नीयत में खोट आ गया। डमरू, ई नजराना कहा कह रही है? दादा टुंडल ने डमरू की आंखों में आंखें डालते हुए पूछा। दादा टुंडल के इतना कहती सब गड्ढमड हो गया। डमरू से कुछ भी जवाब देते नहीं बना।
ठीक है, सब समझ में आ गई मेरे। इसके बाद दादा टुंडल नजराना से मुखातिब हुआ। नजराना बेटी, अब तू अपना ईमान सु सच्ची सच्ची एक बात बता कि वैसे तू रहनो किसके साथ चाहवे है? ड, ड डमरू के। इतना कह नजराना तेजी से भागकर अपने कमरे में घुस गई। हाजी जी, ले भाई, तेरी बहू ने आखिर दूध को दूध और पानी को पानी कर दियो, अब तो किस्सा ही ख़त्म। अन्यायी, अब तलक तो हमरा समझ हा कि सारी गलतियां डमरू की है, पर ये विद्या तो दोनों की पढ़ी हुई लग रही है। दादा मेरी तो सुन, खुदा तलक या में मेरो कसूर ना है। डमरू एक बेमानी से सफाई देने लगा। या में मेरे डमरू का कोई कसूर ना है दादा, ये सारो खेल या नजराना को रचो हुआ है। नसीबन अपने देवर डमरू के बचाव में उतर आई। अब तुम सब चुप रहो थोड़ी देर। हाँ भाई हाजी जी, अब तू एक बात बता कि या नजराना है तू अभी भी अपने घर ले जान को राजी है? डोकरा, अब तो मैं या छिनाले जब भी ना राखूं, चाहे आग में तपके आई होए। जवाब हाजी खुदा बख्श के बजाय उसकी बीबी कल्लो ने दिया। हाजी खुदा बख्श यानी टटलू सेठ और नियाज के चेहरे ऐसे सफ़ेद पड़ते चले गए मानो उनकी किसी ने आग सोख ली हो। हदीस और शरीयत के फरमानों के सफ़े तो जैसे कसमसा कर रह गए। एक मिनट पंचों, एक आखिरी बात और। दादा टुंडल की इस आखिरी बात को सुनने के लिए जैसे एकाएक खामोशी छा गई। नियाज बेटा ही आ मेरे पे। दादा टुंडल ने नियाज को अपने पास बुलाया। अतीत की खट्टी मीठी यादों में खोया नियाज क्षण भर के लिए सकपका गया। वो अपनी जगह से उठा और दादा टुंडल के पास आ गया। देख, तेरी माँ ने तो नजराना ओटना सु साफ मना कर दी है, पर तू बता कि तेरे मन में कहा है। मान ले या नजराना है हम काई तरह समझा बुझा के तेरे संग भेज दें तो तू याय अपने संग ले जाएगो? दादा टुंडल ने नियाज से बड़े प्यार से पूछा, मगर नियाज ने कोई जवाब नहीं दिया। उससे दोबारा पूछा गया तो इस बार उसकी हिलकियाँ बन गईं। ठीक है, मैं समझ गो। दादा तू ई का कर रो है? वाह वाह, मौलवी ने जैसी कही है वाको कहा होएगो? जमाल खान ने दादा टुंडल को इमाम का फरमान याद दिलाया। मेरे यार, एक मिनट तसल्ली तो राख। अच्छो ऐसो कर या नजराना है भीतर सु बुलवाइयो। जमाल खां के कुछ समझ में नहीं आ रहा है। जो नजराना कुछ देर पहले सबको अपना दो टूक फैसला सुना चुकी है और बकौल दादा टुंडल दूध का दूध और पानी का पानी कर चुकी है, यानी किस्सा ख़त्म कर चुकी है, उसी नजराना को फिर से क्यों बुलवाया जा रहा है? सबकी धड़कनें एक बार फिर तेज़ हो गईं। इस बीच नजराना बाहर आकर वहीं दरवाजे के पास आकर खड़ी हो गई। दादा टुंडल ने पहले पूरी स्थिति का जायजा लिया और फिर बेहद सावधानी और संयम बरतते हुए बोला, देख बेटी, अभी तो बात हो रही ही हदीस और शरीयत की, पर अब हम बात कर रहे हैं मर्द और बीरबानी के तौर पे। थोड़ी दूर को मान लियो कि अगर ये नियाज हम पंचन ने हाजिर नाजिर मान के तो ये पूरी इज्जत के साथ अपने घर ले जाए तो तू या के संग चली जाएगी?
दादा टुंडल के इस नए प्रस्ताव पर खुसर पुसर शुरू हो गई। तुरंत एक पंच ने दखल देते हुए कहा, टुंडल, अन्यायी बिना हलाला के ही कैसे चली जाएगी? अरे तो पूछना में कुछ बुराई है कै? हारी नजराना, मैंने कुछ पूछी है तो सु। दादा टुंडल तुरंत अपने विषय पर आते हुए बोला, दादा मेरी आबरू तो या आदमी ने वाही दिन तार तार कर दी ही जा दिन यानी चौड़ा में मेरो आसरो छीन लियो हो और मैं एक पराया मर्द के संग सोण को मजबूर कर दी ही। मैं तो उल्टो सारा पंचन सु पूछनो चाह रही हूँ कि तुम सब अपना अपना दिल पे हाथ धर के ईमानदारी से पूछो कि मोए ऐसे आदमी के संग जानो चाहिए या ना। बेटी ऐसे मत कर, मर्द मानस सु गलती हो ही जावे है। दादा टुंडल नजराना को समझाने लगा। हम्म, मर्द मानस सु गलती हो जावे है, एक यही मर्द है। अरे ये भी तो मर्द ही हैं जो चाहे तो, तो मेरी आबरू है लूटने में एक मिनट ना लगा तो, पर मजाल है या भले आदमी ने आबरू लूटनी तो दूर रही, यानी आंख उठा के भी ना देखी। अगला ने अपना हदीस और शरीयत की भी परवाह ना करी। ये तो वो मौलवी चले गो नहीं वाय बताती कि ईमान कहा होवे है। दादा ऐसो होवे आदमी को असली ईमान, जैसो आज या कल संडा ने दिखायो हो, ऐसा होवे असली मर्द। रही बात मेरी सास यानी या कल्लो काकी की, वाय दुनिया भर की सतवंती बहू मिल जाएंगी। एक ही सांस में नजराना मानो कुरान की अनगिनत आयतें पड़ गई। दालान में छोटे बड़े घूंघटों में छिपे चेहरों से गायब आप फिर से लौट आई। नसीबन उसका तो बस नहीं चला, वरना लपक कर वो अपने डमरू को अंक में भर लेती। डमरू के जिस भरोसे पर नसीबन किसी से भी लोहा लेने पर उतारू हो जाती थी, उस भरोसे ने उसका सीना आज और चौड़ा कर दिया। वही आमना शर्म से पानी पानी हो गई, जिसे हर समय नोहरे में जाने के लिए इसलिए डर लगता था कि पता नहीं कब इसे देखकर उसके इस कलसंडा देवर के भीतर का शैतान जाग जाए और वो कहीं की ना रहे। नियाज की हालत तो ऐसी थी कि काश ये धरती फट जाए और उसमें गर्क हो जाए। बस एक कल्लो थी जिसकी आंखों से रह रहकर मानो शोले बरस रहे थे कि जिस नजराना के लिए उसने डमरू के पाँवों में दुपट्टा तक डाल दिया था, उस नजराना का चरित्र ऐसा निकलेगा, उसने सोचा भी नहीं था। इस समय वही अपने आप को सबसे ज़्यादा ठगा हुआ महसूस कर रही है। नजराना, मेरी हाथ जोड़ के अरज है कि एक बार और सोच ले बेटी, या नियाज की बसी बसाई दुनियाएं उजाड़ना सो बचा ले। दादा टुंडल ने अंत तक कोशिश नहीं छोड़ी। उसे अभी भी उम्मीद की एक किरण नज़र आ रही है। दादा, इन बातन में अब कुछ ना बचो है। अगर मैं आज या के संग चली भी गई तो आगे सु हमारे ऊपर कौन यकीन करेगो? अपना या ईमान के संग दगा करना की कम सु कम मेरो जी तो गवाह ना दे रो है। नजराना अपने कौल पर चट्टान सी सख्त रहते हुए बोली, हाँ भाई पंचों बताओ, अब तैयारी कहाँ राय है? नजराना की दलील सुनने के बाद दादा टुंडल ने दालान से उसकी आखिरी प्रतिक्रिया जाननी चाहिए।
कोई कुछ नहीं बोला। हाँ भाई हाजी खुदा बकस, और कुछ सुनरी बाकी रह गई है या फिर चलें? दादा टुंडल ने आखिरी बार हाजी खुदा बख्श यानी टटलू सेठ से व्यंग्यात्मक लहजे में पूछा। समझ गया हाजी खुदा बख्श दादा टुंडल का इशारा। उसने धीरे से कल्लो की ओर देखा और फिर उठते हुए बोला, चल खड़ी हो। कल्लो से खड़ा होना मुश्किल हो गया। लगा जैसे घुटनों के जोड़ आपस में जकड़ गए हैं। खड़ी हुई तो अचानक गिरते गिरते बची। ये तो गनीमत था जो लपक कर आमना ने उसे संभाल लिया, वरना एक बार तो खोखले रुख सी ढह ही गई थी। नियाज ने माँ को सहारा दिया और उसे लेकर जमाल खां के घर से चला गया। डमरू, देख बेटा, या नजराना ने तुम्हें एक तरह सुफरिश्ता का दर्जा दियो है। याए तू माटी में मत मिलड़ दीजो, नहीं तो याए जहन्नुम में भी जगह ना मिलेगी। और बेटी नजराना, इतनी हिम्मत और इतनो कड़ो फैसला लखोन में कोई बिरला ही ले पावे है। अब तने डमरू के संग रहना को फैसला कर ही लियो है तो या पे मरते दम तलक अटल रहियो, वरना डमरू जैसा भला और ईमान वाला आदमी सु लोगन को भरोसो उठ जाएगो। जा बेटी, जीती रह। दादा टुंडल ने नजराना के पास आकर उसके सिर पर हाथ फेरते हुए मन से ढेरों दुआएं दी और बाकी बचे पंचों के साथ ये कहते हुए जमाल खां के दालान से निकल आया, चलो रे अपने अपने घर और या गीपत ही नहीं ख़त्म करो। नसीबन के पाँव मानो ज़मीन पर नहीं पड़ रहे हैं। उसका बस चले तो अपनी इस तीसरी दौरानी के पाँवों तले गुलाब की पंखुड़ियाँ बिछा दे, अपने देवर की काई सी स्याह दे को उपटन से लीप दे। फातिमा वो तो सुबह से अपने हिस्से के उस कमरे को खाली करने में जुटी हुई है जिसे नजराना ने कब्जाया हुआ है और एक तरह से जिसमें वो नज़रबंद कैदी की तरह एक एक पल गिनते हुए वक्त काट रही है। जबकि आमना वो ज़रूर परेशान है कि जिसकी उसने कभी कल्पना भर की थी आज वो उसकी आंखों के सामने साकार हो गया। जिस जायदाद में से उसे एक हिस्सा और होने का डर था उस हिस्से की फ़िक्र में वो मनी मन घुली जा रही है। बावजूद इसके आमना ने हिम्मत नहीं हारी और फ़ातिमा के पास आ ही गई। फ़ातिमा, बहन तू या कोठा है कैसे खाली कर रही है? आमना ने एकदम बेखबर होने का प्रपंच रचते हुए पूछा। दारी, या कोठा में कई दिनासू रहते रहते नजराना यासु घिल मिल गई होएगी, या मारे सोची कि यह दोनों या में ही रह लेंगे। मुस्कुराते हुए फातिमा ने जवाब दिया। पर पंचन ने तो इनका नोहरा में रहना को फैसला करो है। आमना ने अपनी जिठानी को पंच फैसला याद दिलाते हुए कहा। करो तो है, पर निगोड़ी व नोहरा में ढोर डंगरन के बीच ये खेलता कूदता अच्छा थोड़े ही लगेंगे। फातिमा ने चारपाई पर बिछी गुदड़ी पर करीने से चादर बिछाई और आमना को छेड़ते हुए बोली, वैसे भी ये अभी कौन सा संग संग सोएंगे? कहा, संग संग ना सोएंगे?
आमना ने चौंकते हुए पूछा। हाँ, जब तलक रोज़ा है इनको अलग अलग रहना ठीक रहेगो। वैसे भी दो चार दिन की बात है, ईद पीछे ज़िंदगी भर ही तो साथ सोएंगे। बहन मोए ना हो या बात को पतो, तेरो दोवर तो रोजान में भी जब चाहे चिपट जावे है। चिपटनो अलग बात है, वैसे रोजान में चूमा चाटी चिपटम चिपटाई जायज है, पर ना वो तो सारो काम करे है, आमना ने चहकते हुए बताया। ऊ तो सारो काम करे है, पर कुलखणी तोहे भी तो फूटा पटपड़ा सु सोचनी चाहिए कि रोजान में जितनो बचो जाए बचनो चाहिए। फातिमा ने तमकते हुए आमना पर लानत मलामत करते हुए डांटा। पर बहान मैं सोचूं तो जब जब तेरो देवर सोचण दे, बल्कि ऊ तो ई कहवे है कि या काम है करना सो सवाब मिले है, या मारे मैं भी चुप लगा जाऊँ हूँ। आमना ने अपराध बोध के चलते अपनी मजबूरी बताई। किस बेहुदा ने बताई वाह ई बात? ये मर्द भी अपनी सहूलियत को कुछ भी कह दे हैं। अपनी जिठानी की इस डांट से आमना का चेहरा उतर गया। इस चक्कर में वो ये भी भूल गई कि फ़ातिमा के पास क्यों आई थी। उसे इसका ख्याल ही नहीं रहा कि अपनी नई नई दौरानी के लिए तैयार हो रहे इस नए ठिकाने से निकलकर वो कब अपने कमरे में आ गई। रह रहकर एक अपराध बोध और शर्मिंदगी के चलते वो मनी मन अपने परवरदिगार से देर तलक जाने अनजाने में हुए इस कृत्य पर माफ़ी मांगती रही। वापस वर्तमान में लौटी तो इस फैसले के साथ कि चाहे कुछ भी हो जाए वो ईद तलक नवाब यानी अपने शौहर को अपने पास फटकने नहीं देगी। लैलतुल कद्र, बरकत वाली उनतीस तारीख की आखिरी मुबारक रात। ईशा की नमाज के बाद जमाल खां, कमाल खां और नवाब सहित डमरू सभी भाई तरावीह के लिए मस्जिद में चले गए। घर में सिवाय दौरानी जिठानियों के कोई नहीं है। नजराना आज हर हालत में पिछली रात छूट गए अट्ठाईसवें पारे को पूरा करके रहेगी, बल्कि उनतीसवें पारे की तरावीह भी मुकम्मल करने की कोशिश करेगी, भले ही सहरी हो जाए। इस आखिरी मुबारक रात में अपने सारे फरिश्तों के साथ आसमान से उतरने वाले हज़रत जिब्रील से वो अपने गुज़रे हुए वक्त के सारे गुनाहों को बख्शने की दुआ करेगी। इस रात की इबादत की बरकत से वो अपनी ज़िंदगी के शुरू होने वाले इस नए पारे के दौरान जाने अनजाने होने वाले गुनाहों को भी बख्शने की दुआ करेगी। इतना ही नहीं, ईद की सुबह अपनी हैसियत के मुताबिक उससे जो भी बनेगा फितरा देगी। ईशा की नमाज़ पढ़ने के बाद नसीबन नजराना के पास किसी न किसी बहाने कई चक्कर लगा चुकी है। शुरू में तो नजराना ने इस पर कोई ध्यान नहीं दिया, मगर जब नसीबन का आना जाना लगातार बढ़ने लगा तब उसे कुछ शक हुआ।
कैसे आज नींद ना आ रही है? नजराना ने आखिर पूछ ही लिया। नींद कहाँ, पावन में कुछ भड़क सी लग रही है, नसीबन ने रमज़ान शरीफ की बरकत वाली रात सरासर झूठ बोलते हुए कहा। चल मैं थोड़ा सो दबा दूँ, नजराना उठते हुए बोली। रहन दे, तू अपनी तिलावत कर ले, नसीबन ने बेमन से इनकार कर दिया। ये तो थोड़ी देर पीछे भी हो जाएगी। इतना कह सचमुच नजराना नसीबन के साथ चल दी। पिछली रातों की अपेक्षा आज ठंड कुछ ज़्यादा है। नसीबन ने पाँवों को रज़ाई में छिपा लिया। नजराना ने रज़ाई के अंदर ही पाँव दबाने शुरू कर दिए। देर तलक इधर उधर की बातों के दौरान नसीबन को जब लगा कि जिन्हें सोना था वे सो चुके हैं, तब उसने नजराना को रोक पाँवों को थोड़ा सिकोड़ लिया। इसके बाद उसने नजराना को कनखियों से टोहा और फिर जिस मकसद के लिए उसने पाँवों के भड़कने का बहाना बनाया था और नजराना को अपने कमरे में लाने में कामयाब हो गई थी, उस पर आ गई। नजराना बुरा न माने तो बहन एक बात पूछूं? हिचकिचाते हुए नसीबन ने पूछा। मुझे पतो है तू कहाँ पूछेगी। दारी, ऐसी तेरे पे कहा विद्या है जासू तैने ही भांप ली कि मैं कहाँ पूछूंगी। मैंने तो तभी जांच ली ही जब तू मेरे पे चक्कर काट रही ही। चल जब तैने जांच ली तो अब तू ही बता दे कि मैं कहाँ पूछना चाह रही हूँ, नसीबन ने हंसते हुए कहा। यही के जब डमरू में तलाक देने को राजी हो गो हो तो मैंने अपनो फैसलो कायलू बदल लियो हो, यही ना? रंडी तू तो बड़ी चंट निकली, तैने तो मेरा मन की बात पढ़ ली। तो सुन, मैंने अपनो फैसला या मारे बदल लियो हो कि खुदा न खास्ता तेरो देवर व मौलवी के मुताबिक मेरे संग जिन्हा कर बैठतो और तलाक पीछे मैं नियाज के संग उल्टी चली जाती तो मैं जीते जी ज़िंदगी भर या आदमी सु तो आंख मिला पाती ही ना, बल्कि मैं वह नियाज की नज़रन में गुनाहगार और बनी रहती। बात बात में अपनी वह सास और दौरानी चिठानी का बोल सुनती सो अलग। अब कम से कम मैं या गुनाह सु तो बच गई। बहन कैसे बच गई या गुनाह सु? नसीबन शब्दों के जाल में उलझ गई। फिर थोड़ा रुक कर बोली, बात तो फिर भी बराबर सी हुई, बस अब फर्क ई है कि कल्लो के घर जाना सु तो मना कर दी। कैसे हुई बराबर? कम से कम आते जाते वह नियाज सु मैं अब छाती चौड़ा के नज़र तो मिला लूँगी कि देख जो गुनाह तैने करो है वाकी सज़ा मोसू ज़्यादा तू भुगत रो है। वैसे भी इतनी बड़ी सज़ा अकेली मैं ही काई लूँ भुगतूँ। कहते कहते नजराना के होठ टेढ़े होते चले गए। पर नियाज तो ले जाना पे राजी तो होगो हो होगो हो, पर तब जब वाह ई पता चल गई कि मौलवी के मुताबिक हलाला ना हुओ हो। वैसे या की कोई गारंटी ही भी ना कि अगर वैसो हलाला हो जातो तो ऊ मोहे रख ही लेतो। अगर तोहे ऊ अपना ईमान पे अटल दिख रो है तो एक आध महीना पीछे वाह टटोल के देख लीजो कि ऊ मोहे कीनो राखेगो।
हो सके तेरो अंदाज़ा ठीक होए। नसीबन नजराना के तर्क से एक हद तक सहमत हो गई। वैसे मेरा यह फैसला के पीछे सबसे बड़ी वजह एक और है। नजराना एक हल्की सी वक्र मुस्कान उछालते हुए बोली। नसीबन की नज़र नजराना की मुस्कान पर ठहर गई और वो वजह है तेरो देवर। निगाह नीचे कर धीरे से कहा नजराना ने, मेरो देवर? नसीबन के फेफड़ों में ढेर सारी ताज़ा हवा भर गई। ठंड में जो देह अकड़ सी गई थी वो खुलती चली गई। हाँ तेरो देवर, पतो है मैंने वह दिन खूब कोशिश कर ली पर मजाल है वो टस्सू मस्सो हुआ वो। बल्कि मैंने तो यहीं तक कह दी कि अब मैं तेरी ब्याहता हूँ, पर वो अपना कौल पे अड़ो रहो। और जब वो यासू भी ना पिघलो तो मैंने साफ साफ कह दी कि मैं तेरी जिन भावजन ने भेजी हूँ उनने कहा जाके कहूँगी। और तो और मेरो तो वाह बखत कलेजा फट गो जब मैंने यासु ई कही कि ठीक है मैं तेरी भावजन सु जाके कह दूँगी कि तेहरा देवर सु कुछ भी ना हुओ। तो पतो है मेरा रास्ता है रोक हाथ जोड़ के कहा बोलो। नजराना ने जिस तरह नसीबन की ओर देखा, नसीबन की धड़कनें पल भर के लिए थम सी गईं। बोलो कि नजराना मोसू इतना बड़ो गुनाह मत करा, खुदा की बंदी मैंने तो निकाह की या मारे हामी भर दी कि तेरी उजड़ी हुई दुनिया बस जाए। नसीबन मेरी बहान अब तू ही बता कि मैंने ऐसे खरा आदमी के संग बाकी की ज़िंदगी बिताना को फैसलो करके कोई गुनाह तो ना करो है ना? नसीबन कुछ नहीं बोली, बस होठों में हल्की हल्की कंपन होती रही। आंखों से रिश्ता हुआ गुनगुना पानी खोरों के उथले किनारों को तोड़ चुपचाप बहने लगा। रमज़ान शरीफ की मुबारक रात में लगा मानो हज़रत जिब्रील अपने सारे फरिश्तों के साथ नसीबन के कमरे में आकर नसीबन की मौजूदगी में अपने तौहीन परस्त बंदे डबरू के हक़ में उसके सारे गुनाहों को एक एक कर माफ़ कर रहा है। मैंने वाई बखत फैसला कर लियो कि जा आदमी के भीतर खुदा का खौफ सु ज़्यादा एक बीरबाणी की आबरू लुटने को डर है। ऐसा नेक कौल को पक्को और ईमान वाला आदमी के संग कपट और दगा करना सु बड़ो और कोई गुनाह ना होएगो। बहन रोज रोज की जिल्लत सु एक दिन को मरनो अच्छो है। नसीबन ने नजराना की आंखों में झिलमिलाती बूंदों को देखा तो देखते ही नजराना को अपने अंक में भर लिया, मगर अगले ही पल उसे अपने आप से अलग करते हुए बोली, और वे तीन तीन बालक कहाँ जाएंगे? बालक? मैं उन चौदान को कोई ठेका ले रखो है, वही पालेगो जाने वह पैदा करा है। ये बात तो तेरी ठीक है पर औलाद तो औलाद है। एक बात कहूँ, ये औलाद को मोह भी हमारो बहुत बड़ो दुश्मन है। नजराना की इस निर्ममता को देख नसीबन के भीतर जैसे कुछ टूटने लगा। नजराना की आंखों में रह रहकर उठती बगावती चिंगारियों को देख थोड़ी देर के लिए नसीबन सहम गई। पूरे जिस्म में सिहरन सी दौड़ गई।
इसी बीच बाहर कुछ गहमा गहमी सुनाई दी। लगे है महजत सु तेरा जेठ आगा है। नसीबन का इशारा समझ गई नजराना। वापस अपने कमरे में जाने लगी कि पीछे से नसीबन ने मुस्कुराते हुए टोका, और सुन मेरा ये देवरे, तू बिल्कुल भोलो भंडारी भी मत समझियो। ई तो उनमें सु है कि जेठ साढ़ का दोंगड़ा कित बरसा कित जाए, बरखा इतनी होएगी तेरी धरती झेले नाए। नजराना ने मुस्कुराकर अपनी जिठानी की तरफ देखा और फिर तेज़ी से नसीबन के कमरे से निकल गई। लपर लैंडी को डमरू ईद की नमाज़ अदा करने के लिए जाते समय ईदगाह के बाहर मिल गया। लपर लैंडी ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा और देखता ही रह गया। एक बार उसके मन में आया भी कि वो उसे छेड़ दे, मगर डमरू की धीर गंभीर भंगिमा देख वो भाप गया कि ये वक्त उसके लिए सही नहीं है। लपर लैंडी ने भी उसकी देखा देख वैसी संजीदगी ओढ़ ली। दूर से लपट मारती चमेली की इत्र की महक, आंखों में काजल की पतली धार, पाँवों में कुरम की चमचमाती जूतियाँ, सफ़ेद लट्ठे यानी गफ मार्किन का ढेंकनी वाला तहमद, सलीके से बनवाया गया खत और सिर पर जालीदार टोपी। कुल मिलाकर डमरू के इस अचकदार रूप को देखकर किसी भी भले चंगे आदमी को रश्क हो सकता है। हालांकि एक बार तो लपरलैंडी को भी उसे देखकर रश्क सा हुआ, मगर एक भले आदमी की तरह वो इसे जज्ब कर गया। वैसे इसमें कसूर डमरू का भी नहीं है, उसने आखिर अभी तक देखा क्या है। कहते हैं कि घूरे के भी दिन फिरते हैं, इसलिए जैसे इस कलसंडा घूरे के दिन फिरे हैं, अल्लाह ताला ऐसे दिन सभी घूरों के फिरें। यही दुआ कर लपरलैंडी ईदगाह में दाखिल हो गया। इसी बीच लपरलैंडी ने देखा कि अपने कुर्ते के बगल वाली जेब से डमरू ने कुछ निकाला और उसे खाने लगा। लपरलैंडी समझ गया कि पट्ठा जेब में खजूर रख कर लाया है। उसे याद आया कि ईद उल फितर की नमाज से पहले खजूर, वो भी पांच खजूरें खाने की एक रस्म होती है। नमाज अदा कर जैसे ही डमरू ईदगाह से बाहर आया कि पहले से तैयार लपरलैंडी मुबारकबाद देते हुए उसके गले लग गया। इसके बाद दोनों साथ साथ घर की ओर हो लिए। और सुना भाई डमरू, नजराना के संग कैसी टिसल फिस जम रही है? लपरलैंडी ने मौका पाते डमरू को छेड़ा। यार काका, काई की टिसल फिस? डमरू ने बेरुखी से जवाब दिया। कहा मतलब, अब तलक तो तैने असली हलाला कर दिए होए को? ना, अभी ऐसी कोई बात ना है। मेरे यार, तू आदमी है कि पैजामा? अरे अभी भी तो एक आई मौलवी की बात है। अब तो नजराना ने भरी पंचायत में तेरे संग रहना की हामी कर दी है और तू कह रहा है कि अभी ऐसी कोई बात ना है। लपरलैंडी ने डमरू को धिक्कारते हुए डांटा।
वो कहा है कि रोज़ान की वजह सु। रोजान की वजह सु या फिर कोई और बात है? ना ना, ऐसी कोई बात ना है। अरे होए तो सांझलू मेरे पे आ जाइयो, मैं दे दूंगा तो एक बूटी। वैसे एक बात कहूँ, आज तो मेरा ये डमरू ने पूरे जोबन छारो है। आज अगर नजराना तेरे पे बिन बुलाए ना आ जाए तो मेरो नाम बदल दीजो। डमरू नरम टहनी सा शर्मा कर लरचता चला गया। तभी ईदगाह से लौटते हुए जमाल खां पर लपरलैंडी की नज़र पड़ी तो उसने डमरू से यह कहते हुए दिशा बदल ली, जैसी भी टिसल फिस होए देर सबेर बताइयो ज़रूर। जैसे पाखा पे ढलती धूप, जोबन तेरो दो दिन को री गोरी नार, या पे मत कर इतनो गुमान, गहा जाएगो कोई रानो बिणजार। असर की नमाज के बाद तहमद चढ़ा डमरू गुनगुनाते हुए सानी में जुटा हुआ था कि अचानक कानों में मिश्री सी मीठी खनक घुलती चली गई। किसे गहवारो है राणा बिंजार सू? डमरू ने चौंकते हुए पलट कर देखा तो देखते ही चढ़ा हुआ तहमद अपनी जगह पर आ गया। तू तू कद आई ही? देखते ही डमरू अचकचा गया। जब एक गोरी नार को दो दिन को जोबरन लुट रो हो। डमरू अपने सामने मौजूद आंखों की शरारत और पूरी देह की भाषा पल भर में बाँच गया। उसे अपने आप पर बेहद हैरानी हुई कि उसे ये इससे पहले ऐसी क्यों नहीं नज़र आई जैसी आज नज़र आ रही है। उसे तुरंत लपरलैंडी की बात याद आ गई। सामने वाले ने भी डमरू के भीतर उठते तूफान के चलते मचलती लहरों की रफ्तार भांप ली। इससे पहले कि उन दोनों के बीच मौन संवादों की पतंग और उड़ान भरती, सामने से एक जुमला उछला, तेरी भावजन ने एक खबर भिजवायो है। कौन सो? डमरू के भीतर मचलती लहरें एकाएक शांत होती चली गईं। यही कि आज तू या नोहरा में ना घर आके सोएगो। घर आके? जब तक डमरू कुछ समझ पाता, एक ताज़ा हवा का झोंका उसे तेजी से नोहरा से आता हुआ दिखाई दिया। डमरू अपलक उसे पीछे से निहारता रह गया। जिस नोहरे में इससे पहले सूखी गंधहीन हवाओं की हुकूमत हुआ करती थी, उसकी जगह आज किसी बगीचे के मुरझाए फूलों की अक्षत खुशबुओं ने ले ली। बमुश्किल वो मदहोश सा कमरे में आया और उसी चारपाई पर धराशायी हो गया जिस पर कुछ दिन पहले नजराना वहाँ समाये अंधेरे से बेपरवाह उसके बगल में आकर बैठ गई थी। उस रात, जिस रात एक बदहवास बागी भभूका अनायास किवाड़ों को ठेल अंधेरे से भरे इस कमरे में जबरन घुस आया था। डमरू देर तलक उसी भभूके की गंध में लिपटा अचेत सा पड़ा रहा। उसे पता ही नहीं चला कि पिछले कुछ दिनों से एकाएक बढ़ गई ठंड से बचता बचाता सूरज कब धरती में समा गया और कब शाम के मटमैले नशे में डूबे झुटपुटे ने बाहर के उजास को अपने अंक में समेट लिया है।
डमरू धीरे से लगभग लड़खड़ाता सा चारपाई से उठा और सालों से सहेज कर रखे गए अपने उसी बहुकोणीय धुंधले पड़ चुके आईने को उठाया, जिसे उठाते हुए इससे पहले उसकी उंगलियां कांपती थीं। इधर देर तलक डमरू अपने आप को उसमें अलग अलग कोणों से अपलक निहारता रहा। उधर कानों में ईशा की अजान के बोल कानों में घुलते रहे। अभी आप सुन रहे थे भगवानदास मोरवाल जी का लिखा हुआ उपन्यास हलाला। स्वर दिया था मैंने, यानी सीमा सिंह। धर्म की आड़ में स्त्री की अस्मिता की शोषण की कहानी है हलाला उपन्यास। उम्मीद है हलाला उपन्यास आपको पसंद आया होगा। हिंदी का श्रेष्ठ साहित्य सुनते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।